आज से हम लोग एक नया मॉडूल शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है Google Ads अब देखिए हमने पहले Facebook Ads सिखा अब गूगल एड्स और फेस्बूक एड्स में डिफरेंस क्या है तो गूगल एड्स जो है वो इंटेंट बेस है और फेस्बूक जो है इंट्रेस्ट बेस्ट है अब फेस्बूक पे हम ओड्स की तरफ जा रहे हैं लेकिन गूगल में ओड्स हमारी तरफ आ रहा है और फेस्बूक में यहां उसका इंटेंट होता है हम लोग forcibly उसको आडड दिखा रहे हैं उसके interest based है लेकिन Google में intent से related, हम लोग ads उसको दिखा रहे हैं वोठीकि वो चाहता है वही चीज देखना तो हम लोग वही चीज उसको provide कर रहे हैं तो history के तरफ चलते हैं थोड़ा सा Google जो है Google Ads ये गूगल एड्स नहीं था, इट वस फॉर्मर्ली नोन एज गूगल एडवर्ड्स 2018 में, जुलाइ 2018 में, इसका रिब्रैंडिंग हुआ और इसका नामकरन हुआ गूगल एड्स में, ठीक है, उसको गूगल एडवर्ड्स के नाम से पहले जाना जाता था, लेकिन ये कब लाउंच हुआ, तो year 2000, 2000 में, 98 में सर्च इंजन आया गूगल, और उसके बाद, उन्होंने बहुती फ्यूचर परस्पेक्टिव से सोच के, फ्यूचर में इसका एक बहुत अच्छा जबर्दस इंपेक्ट होने वाला है, ये सोच के, गूगल की टीम ने ये क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, यार। तो, 2000 सन 2000 में गूगल एड़्स का, गूगल एडवर्स का, जो है, प्लाटफॉर्म लाँच हुआ, एड़्स मार्केटिंग परपस के लिए, और दो साल के बाद ही इसका एक फ्यूचर इस्टिक व्यू से अगर सोचे तो, बहुत दुर दुरुष्टी रखके उन्होंने सो हो सकता है, इसका फ्यूचर में बहुत यूज हो पाएगा, फिर गूगल एड़्स का लाँच होने के बाद, वहां पर उतनी कुछ अडवर्टीजमेंट से रिलेटेड उतने सारे प्लाटफॉम्स नहीं थे, बट आज हम लोग देखें, तो बहुत सारे अडवर्टीजमें हम लोग लगा सकते हैं, गुगल एड़्स पर, और वो देखेंगे आगे चलके कोन से कोन से हैं, अभी यहां पर एक सवाल लिये आता है, कि सर्च इंजिन अप्टिमाजेशन या फिर गुगल एड़्स, तो दोनों अपनी अपनी जगा सही है, दोनों भी बहतरीन अभी प्रॉचेशन अपनी जगा सब्सक्राइब के लिए लोग टाइब करने के लिए लंबा समय लगता है, बद उसके जो बेनिफिट से लॉग टम के लिए रहते हैं, गुगल एड़्स शॉर्ट टम के लिए बोल सकते हो, इमीजेट रिजल्स मिलते हैं हमें, गुगल आ सेल करना है, किसी सर्विस रिगार्डिंग या प्रोडक्ट्स का जो हम को सेल करना है, तो हम लोग इमीजेटली गुगल की उपर आड लगा सकते हैं, और टॉप रैंकिंग हासिल कर सकते हैं, एस्यू के लिए उतना समय नहीं मिलता है, और वो लॉग टरम प्रोसेस होता है, और बहुत सारे टेक्निकालिटी से होके गुजरना पड़ता है हमें, तब जाके हम लोग रैंक कर पाते हैं, बट गुगल एड्स के प्लैटफोर्म में ऐसा नहीं होता हम लोग वीदिन अडें हम लोग टॉप रैंकिंग सर्च में आ जाते हैं, और हो सकता है हमारी जू सर् गुगल एड्स के प्लैटफोर्म के उपर आता है और वहां पे हम लोग बहुत सारी तरीके से आड लगा सकते हैं, तो उसमें सर्च अड्स, डिस्पल एड होता है, बैनर एड होता है, वीडियो एड होता है तो बेसिकली हम लोग दो प्लैटफोर्म के उपर जो है, गुगल एड्स रन कर सकते हैं, एक तो गुगल का खुद का प्लैटफोर्म और दूसरे गुगल के पार्टनर प्लैटफोर्म, अब गुगल का खुद का प्लैटफोर्म है निकि सर्च इंजन, सेकंड है रन करते हैं, और तीसरा है एंड्रोइट, एंड्रोइट भी गुगल का प्लैटफोर्म है, तो वहाँ पे जितने भी हम लोग एप्स वगएरा, एप्स वगएरा में एड्स देखते हैं, डिस्प्लैड्स, वीडियो एड्स तो वो भी गुगल की प्रोपर्टी हैं, तो गुगल के पार्टनर, जैसे एड्सेंस है, एड्सेंस के मादधम से हम लोगों ने बोला है कि गुगल को कि हमारी वेबसाइट के उपर, हमारे ब्लॉग के उपर वो एड्ड दिखा सकता है, उसके बदले में थोड़ा रेमेन्य हमको देता है, और गुगल कुछ परसेंट अपने पास रखता है, 65-68% वो ब्लॉगर को देता है, जो उसका ओनर है, प्लैटफॉर्म का, ब्लॉग का, और बाकी की जो बची जो रेमेन्य है, वो खुद रख लेता है, तो इस तरीके से हम लोग गुगल एड्सेंस के तरफ जाते हैं, हम लोग गुगल एड्सेंस एक म करना शुरू कर देता है, तो इस तरीके से जो है, इतनी सारी प्रॉपर्टी के उपर इतनी सारे प्लैटफॉर्म के उपर हम लोग एड्स रन कर सकते हैं, गुगल एड्स में आगे चलेके हम लोग, जैसे सेशन में आगे बढ़ेंगे, कुञून से किस तरीकी के एड्स हम लगा सकते हैं और उसके जो डिफरेंट डिफरेंट टेकनिकालिटीज होगी या अब्जेक्टिव्स होगे क्या हैं पेन क्योल होगे वो भी देखेंगे आगे चाहिए तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि यह क्या हो रहा है तो जैसे मैंने बताया कि गूगल जो है फॉर्मरली नोन आज गूगल एडवर्ट्स और गूगल सर्च नेटवर्क के उपर और नॉन सर्च वेबसाइट्स, मॉबाइल लाप्स, वीडियोज डिस्प्ले नेटवर्क के उपर हम लोग अड़ लगा सकते हैं यहां पर मैंने एक मॉडल नहीं रखा है एक है PPC पर क्लिक प्रैसिंग मॉडल पेपर क्लिक आपने सुनाओगा इसको PPC मार्कटिंग भी बोल सकते हो आप या Search Engine मार्कटिंग भी बोल सकते है PPC मार्कटिंग भी बोल सकते है PPC मॉडल और PPC मॉडल और CPM cost per thousand impression यह दो मॉडल के उपर यह काम करता है बेसिकली Google Ads की जो parent company Alphabet Inc. उसका जो main source है revenue का वो Google Ads से ही आता है तो year 2019 में यह मैंने word stream करके website यहां से कुछ data लिया है और Search Engine Journal से और एक दो websites है वहां से मैंने data लिया है ठीक है और Google के business Google की website और business insider magazine से news magazine से यह मैंने data लिया है ठीक है तो 134.8 billion dollars का जो revenue है 90% जो revenue आता है Google को वो आता है advertising से ठीक है revenue का जो source होता है Google का वो ads के ही माध्यम से आता है ठीक है July 2018 में उसने खुद का rebranding किया Google Ads का और उसका नाम हो गया Google Ads AdWords से ads हो गया सम इंट्रेस्टिंग स्टैस्टिक्स जो देखते हैं Google Ads के तो 97% of Google's total revenue देखे 97% मैंने तो 90% बोला था 97% of Google's total revenue come from advertising ठीक है यहां पर जब कोई business advertise करता है तो एक रुबया आगर वो आड पे लगाता है तो उसको दो रुपय का फैदा होता है business makes an average of $2 in revenue for every $1 they spend on Google Ads ठीक है मतलब 100% benefit ठीक है 100% benefit जो है हमें return on investment मिलता है Google Ads और यह Google का खुद का गयना यह Google की website से लिया गया है ठीक है और यह word stream में भी लिखा है search engine journal में भी लिखा है business insider में लिखा है business makes an average of $2 by spending $1 the average click-through rate CTR जो हता है for an ad in the first position is 7.94 average click-through rate CTR जो हता है किसी भी आड का तो 7.94 मतलब बहुत बढ़िया CTR माना जाता है Google Ads convert 50% better than organic search results ठीक है इसके ऊपर थोड़ा सा मीत है but Google की statistics है तो मान सकते है 50% जो organic results Google Ads convert होता है 50% होता है more than better than organic search results 65% of ads clicked have buyer intent keywords 65% जो ads के उपर click होता है 65% click जो हो रहे है वो सभी का intent होता है buy करने कुछ ना कुछ buy करना shop करना purchase करना get cheap और sell इस तरीके के keywords है उसी तरीके के ऊपर click होता है 65% clicks 70% of mobile e-commerce customers place calls through mobile ads 75% mobile e-commerce customers calls place करते है mobile ads के through यह सम इंटरेस्टिंग facts है अभी देखिए जैसे एक यहां मैंने search image निकालके रखा है जैसे Google ads यह work कैसे करता है सबसे पहले तो यह हम लोग देखेंगे उसके बाद बाकी की सारी details हम लोग देखते है जैसे यह देखिए यह एक image है जो यहां पे कितने images है कितने ads है 123 123 कही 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 पे हम 4B ads देख सकते है 4 ads हो सकती है 3 ads हो सकती है तो यहां पे यहां पे क्या हो रहा है कि यहां पे यह ad first position पे है यह second position पे है यह third position पे है यह fourth position पे यह नहीं है बल्गी अगर suppose कर लेते हैं यहां पे तो Google ads जो है न वह auction पे काम करता है auction याने की बोली निलामी keywords की उपर हम लोग bidding करते हैं और बोली लगाते हैं कि मुझे इस keyword के उपर इतना पैसा लगाना है और इतने पैसे देके मुझे add लगानी है जैसे मैं यहां पे अगर search करता हूँ digital marketing digital marketing course in Mumbai देखते हैं देखें यहां पे one, two, three, four four ads मुझे दीख रही है अब देखो यहां पे google ad में auction किस तरह किसी काम करता है यह हम लोग पहली बार समझेंगे पहले तो यही समझेंगे auction किस तरह किस होता है और auction क्यों इतना important है जैए आपकी मन में आया होगा कि इसने बहुत जादा पैसे दिया होगे और इसने थोड़े सेब्धा पैसे दिया होगे तो इसने उससे बहुत पैसे जात पैसे डіत होंगे तो एससा नहीत है यहां पे Google Ads मनी मनी is not everything I in Google Ads is not everything मनि पैसा देके आप यहां की position खरीद नहीं सकते और यहां पैसा ही सब कुछ नहीं होता Google Ads में और बाकी की भी कुछ factors होते हैं जिसके उपर हम लोग discuss करने वाले हैं तो Google auction होता है basically तीन चीजों की वज़े से जो है एक तो यहां मैंने कोई slide नहीं रखाएं तो यहां पर एक चीज होती है दूसरी होती है bidding और तीसरा होता है quality score अब यह तीनों चीजे समझेंगे ad rank क्या होता है bidding क्या होती है और quality score क्या होता है जैसे यह 4 ads हमें दिक रही है तो यह 4 ads सिर्फ यह 4 लोगों ने अट लगाई होंगी इस keyword के लिए नहीं ऐसा नहीं है यह 4 ads नहीं लगाया होंगे हो सकता है यहां इस keyword के लिए बहुत सारे लोगों ने ads लगाई होंगी और इन लोगों की ads इन्होंने अच्छे तरीके से perform की है लगाई है तो भी इन लोगों की ad यहां पर दिख रही है अब competition में बहुत सारे लोग हैं हो सकता है एक हजार लोग होंगे जिन्होंने ad लगाई होंगी बट यह चारी लोग है 100 लोग हो सकते हैं जिन्होंने ad लगाई होगी इस keyword को target किया होगा इसके उपर bidding करी होगी बट इन लोगों की ad यहां पर क्यों देख रही है जिसे हम लोग facebook में देखते हैं कि हम लोग अगर ad लगाते हैं तो हमारी ad run हो जाती है परफॉम हो जाती है जो भी interest हम लोग target करते हैं वहां पर यहां पर जो user हैं यहां पर खुद हो के आ रहा है मैंने यहां पर search किया यह keyword और मुझे intent है मेरा higher intent है कि मैं हो सकता है मैं इनके prospect consumer हो सकता हूँ तो यह ad लगने के पीछे इसकी पीछे एक concept है auction का google auction करवाता है सभी keywords का और यह ad trigger होने के पीछे तीन जो most important factors है वो है पहला ad rank दूसरी है bidding और तीसरा है quality score अब यह ad rank क्या होता है और यह bidding क्या होती है और यह quality score क्या होता है यह हम लोग one by one समझते है ठीक है थोड़ा सा tricky concept है और इसको हम लोग थोड़ा सा ध्यान से और आराम से समझते है यह position देता है जयसे इसका अफ यह toks होगा सी यह फास्ट बोजिशन पह इसका थोड़ा सा कम होगा इसकी position second पह इससे भी कम होगा इसका थोड़ा सा उससे भी कम होगा इसकी वजह से यह इनका जो है यह order बना 1234 एड रेंग जो है डिफरेंट पोजिशन डिफरेंट नंबर ओफ पोजिशन जो है प्रोवाइड करता है यह सर्च इंजर पेज़स में तो हम लोग समझते हैं कि यह कंसेप्ट वर्क कैसे करता है देखिए यहां इस इस एक्जांपल को लेकि हम लोग समझते हैं यहां पर एक एक इमेज है इसको थोड़ा सा हम लोग डिटेल में समझते हैं यह चार एड़टेजर हैं सपोज मान लेते हैं यही चार एड़टेजर हैं इन लोगोंने एड्स लगाई हैं गूगल पर सर्च आड्स टेक्स आड्स इसने Advertiser No.1 ने इसने रुपे दिये दो टीक है यह डॉलर का साहिन है यहाँ पर दो रुपे समझते हैं दो रुपे दिये इसका Maximum Beat था Maximum Beat यहनि जादा से जादा यह दो रुपे दिया ठीक है इसका Quality Score है 10 ठीक है quality score है 10 अब quality score कैसे calculate होता है यह मैं आगे बताऊंगा ठीक है अभी फिलाल के लिए यही समझ लेते हैं कि यह number 10 इसका quality score है Google ने दिया है इसको quality score और quality score का जो जो formula है यार यह क्यों ऐसा हो रहा है quality score का जो फॉर्मूला है वो यह है और सॉरी यह नहीं है एड रैंक का एड रैंक का जो फॉर्मूला है quality score का हम लोग बाद में देखते है एड रैंक जो है कि इस तरीकी से maximum bid into quality score CPC bid जो भी maximum bid है और quality score multiplied by quality score जो है वो होती है एड रैंक इसने दो रूपे दिये maximum bid जिसका CPC जो रेट है इसका दो रूपे है इसका quality score 10 है तो इसकी एड रैंक है 20 तीक है यह समझे लाब maximum bid into quality score या CPC bid into quality score is equal to add rank तो यह होता है इसका फॉर्मूला और 10 into 2 is equal to 20 तो 20 add rank मिला advertiser 1 को ठीक है और यहाँ पर advertiser 2 को मिला है advertiser 2 ने maximum bid रखी है 4 रूपे मैं एक click के लिए 4 रूपे देना चाहता हूँ बट उसका quality score है 4 तो 4 into 4 16 इसका add rank हुआ then advertiser 3 आया यहाँ पर उसने 6 रूपे दिये हो सकता है मतलब यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो है meeting बढ रही है इसने 2 रूपे दिये इसका और add rank आया 20 इसका quality score था 10 इसने 4 रूपे दिये इसका quality score था 4 इसका add rank आया 16 multiplied by 4 into 4 इसका maximum bid था 6 और इसका quality score था 2 तो इसका add rank आया 12 इसका चौते नंबर का advertiser है उसका maximum bid था 8 रूपे देना चाहता था एक CPC के लिए लेकिन उसका quality score था 1 तो उसका जो add rank है वो 8 ही है ठीक है अभी यहाँ पर एक समझ लेते एक scenario है देखो यहाँ पर इसने पैसे तो कम दिये और इसने ज़ादा दिये तो यह चौते नंबर पे क्यों गया और यहाँ इसने पैसे तो कम दिये लेकिन फिर भी यह पहले नंबर पे कैसे आया यह एक सोचने वाली बात है तो यहां हम लोग थोड़ा सा इसको बाद में सोचते हैं बट यहां एक और एक सिनारियो हमें study करना है कि यह अगर दो रुपे दे रहा है तो क्या इसके दो रुपे कटेंगे मतलब दो रुपे ही CPC होगा इसका cost per click नहीं ठीक है यह दो रुपे यहां पर क्या हो रहा है इसका जो quality score है इसका अच्छा था बाकी के comparison में तो इसको add rank 20 मिला लेकिन इन नीचे वाले लोगों का quality score है कम है इसके लिए इनको कम add rank मिले और जिसका add rank high होता है उसकी quality उसकी जो position होती है वो number one पर होती है जिसका add rank high होता है bid रखी है तो इसको 2 रुपए नहीं देने होंगे उसको उससे भी कम पैसे लग सकते है अब कैसे इसका actual CPC जो है इसका actual CPC मतलब actual cost per click इसको 2 रुपए तो इसने ठीक है maximum bid लगा है उसने but इसका जो actual CPC actual cost per click है एक रुपए 61 पैसे है कैसे इसका एक formula है ठीक है यहाँ पे इसका formula इसको जो cost per click लग रहा है यह कैसे calculate हो रहा है इसका formula ऐसा है कि आप चाहों तो note करके रख सकते हो यहाँ पे मैं notepad आपको notepad में आपको दिखाता हूँ समझा के देखे यहाँ पे क्या हो रहा है यहाँ पे क्या हो रहा है यहाँ पे यह जो इसका actual CPC कैसे calculate हो रहा है यह formula है यहाँ पे मैं आपको actual CPC का formula बताता हूँ actual CPC is equal to just a minute actual CPC is equal to add rank person below you divided by quality score divided by your quality score your quality score plus 0.01 ठीक है यह जो है इसका formula है ठीक है कुछ मेरे PC में गडबड है laptop में पता नहीं क्या हो रहा है इसका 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 जो इसका जो एक्च्वल सीपी से कैसे काउंट होगा Advertiser 1 है इसने डो रुपय मैकसिमम भीड किया इसका quality score दो है इसका add rank 20 है तो इसका actual CPC का फर्मुला इसको इतने पासे कैसे देने पढ़ सकते हैं इसका जो नीचे वाला जो Advertiser है इसके बिलो जो है वो person उसका ad rank आता है 16 तो 16 divided by 10 मतलब 10 कौन मेरा quality score यह जो my first position के हो 16 divided by 10 plus 0.01 तो यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर 16 divided by 10 is equal to 1.60 plus 0.01 is equal to 1.61 यह मुझे 1.60 पैसे देने पड़ेंगे मेरे को एक CPC के लिए एक click के लिए एक click के लिए मुझे 1.60 परसेंट देने पड़ेंगे वैसे ही अगर हम लोग देखें तो एड़ोटरीज जरू सेकंड जो है इसका maximum CPC bid था 4 रूपीज और इसका quality score था 4 तो इसका जो add rank आया 16 तो 16 इसका add rank आया लेकिन उसके नीचे वाले का 12 आया 12 divided by 4 उसका quality score थीक है 12 divided by 4 is equal to 3 plus 0.01 यह जो है 0.01 यह जो है बाकी की factors के लिए हम लोग calculate कर रहे हैं क्योंकि यह formula ही वैसा है तो यह इसकी जो cost पर click आएगी एक click के लिए उसको देना पड़ेगा 3.01 रूपीज ठीक है वैसे ही इसका 6 उसने maximum beat रखा इसका quality score था 2 और उसका जो add rank है उसका 12 लेकिन उसके नीचे का add rank आया है 8 तो 8 divided by 2 यह third वाले का quality score plus 0.01 तो इसका जो quality score इसका जो actual cpc है इसका actual cost पर click आया 4.01 ठीक है इसने हो सकता है 6 maximum beat रखा है बट इसको 4.01 रूपीज पे करने पड़ेगे अब यह जो है यह चोथे position पहया इसके नीचे जो भी होगा जो भी fifth person होगा उसको quality score भी मतलब poor था और poor होने की वज़े से यह जो है इसको fourth position मेली और वैसे ही इसको इसका जो है cpc जो है इसका highest रहेगा among these three persons ठीक है यह इसका जो है cpc जादा रहेगा क्योंकि इसको quality score बहुत ही poor है एक और इसका जो maximum beat है 8 रूप है तो इसको 8 रूप ही देने पड़ेंगे ठीक है हो सकता है इसके नीचे वाले का हो सकता है six हो सकता है four हो सकता है तो इसको उस हिसाब से पैसे देने पड़ेंगे यहाँ पर click करने के लिए आपको समझ में आ गया होगा समझ में आया क्या थोड़ा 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 अभी हो और हम लोग समझेंगे quality score add rank के बार अभी यह जो यहाँ पर एक और मैंने slide लिया है word streams है देख यहाँ पर एड़टाइजर वन है maximum beat 4 quality score 8 add rank उसका 32 8 into 4 32 इसका position 1 आया लेकिन उसका CPC calculation जो है 27 मतलब यह जो निसका नीचे का जो add rank है 27 यह यार क्या कुछ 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 सॉरी यह डिस्टर्ब हो रहा है थोड़ा सा पता नहीं क्या ऐसे ब्हेव कर रहे है यह जो असे कर रहे है तो यहां अब कोई प्रॉब्लम तो नहीं आना चाहिए तो यहां देखी यह यह जो है यह सेकंड इमेज जो है वर्ड स्क्रिम से लिया मैंने तो यहां यह वही जो है वही इसको हम लोग यहां पर समझ रहे और सेम चीज़े हैं अब थोड़ा सा अब यहां थोड़ा सा सीन समझते हैं कि कॉलिटी स्कॉर क्या है और अड्रेंग क्या होता है अड्रेंग डिटर्मांइन अच्छा होगा तो इसकी वज़े से यह टॉप रैंक में आ गया अब what is quality score? What is quality score? Quality score indicates how relevant the experience will be to users and plays a big role in what position ads appear in the search results and how much an advertiser will pay-per-click. Advertisers don't see an ads actual quality score. हमलोग actual quality score देख नही सकते, but Google does show an actual external quality score of 1 to 10. 1 to 10 हम लोग अपना जो quality score देख सकते है keyword level पर हम लोग देखेंगे आगे चलके हमको कितना quality score वगरा देख सकता है. When quality score improves, cost per click may go down और an average position improve. अगर quality score हमारा improve होता है, तो हमारा जो cost per click है, जो हम लोग पैसे दे रहे हैं, वो हमारा down आ सकता है या जो हम लोगोंने पैसा लगाया है, उतना ही लग सकता है. हो सकता है 2 रुपे लगे, तो या फिर्ट रुपे लग सकता है, बट उसके ऊपर नहीं तो quality score improve होने में ऐसी बहुत सारी चीज़े होती है, बट उसमें से तीन या चार में चीज़े बताऊंगा, जैसे most important factors है, वो quality score improve होने के लिए, तो पहला है, जो है हमारा keyword है, ad relevance हमारा ad का, तो वो कैसे है, जैसे हमने यहाँ पे, जैसे यहाँ पे हमने digital marketing course in Mumbai, यह हमने keyword लिखा है, यह keyword टाइप किया, और हमें यह ads है, यह ads दिखे, अब यह ads दिखने के बाद, अगर मैं यहाँ पे इसको click करता हूं, ठीक है, यहाँ पे अगर मैं इसको click करता हूं, तो मुझे यह actual digital marketing course से related information दे रहा है, या नहीं दे रहा है, तो यह होती है keyword relevancy, अगर keyword या add relevancy, add relevancy keyword की उपर बहुत focus रहना पड़ता है, हमारा add relevant है की नहीं, उस keyword के लिए, ठीक है, अगर मैं यह keyword use कर रहा हूं, तो यह मेरा add relevant है की नहीं है, यह relevant किस position, किस factor से relevant हो सकता है, अगर मैं इसके उपर click कर रहा हूं, तो मुझे यह page दिख रहा है, यह कोई जो भी institute है या agency, company है, तो यह मुझे relevant हो सकती है, बट अगर suppose मैं इसको click कर रहा हूं, और मुझे jwe या need का कोई course दिखे, यह हो सकता है, मुझे कोई अलगी courses का, classes का advertisement दिखे, तो यह irrelevant हो गया, तो बहुत सारे लोग क्या करते है, keyword selection में गलतियां के यह कर देते हैं, कि कोई keywords है, जिसका max, cpc जो है low है, और उस keyword के लिए अपना add लगा देते हैं, बट यह add irrelevant है, irrelevant होने के उसका quality score जादा हो जाता है, और quality score जादा होने की वज़े से, उसका जो position है, वो कभी नहीं आ से, लो पाता हो उसको, तो यह question के से करना है, और theming, keyword की उपर theming रहना चाहिए, और यह सब हम लोग जब आगे चलके campaign बनाएंगे, उसके उपर हम लोग बाद में सोचेंगे, second जो है, पहला जो factor है, एड रिलेवनसी का, अगेन यह problem आया है, यार क्या है, एड रिलेवनसी का, इसके बाद आता है, लेंडिंग पेज, लेंडिंग पेज, transparency and navigation या फिर user experience बोल लो आप, तो यह सब चीजें भी matter करती है, quality score में, अगर मैं कोई add क्यों पर क्लिक करता हूँ, और यहाँ पर मुझे misleading information मिल रहे है, लेंडिंग पेज क्यों पर, हो सकता है, मैंने क्लिक किया, और मुझे जड या नीट का exam का कुछ मिला, या फिर हो सकता है, मुझे कुछ information ही नहीं मिली होगी, properly, मेरे इस keyword से regarding, या इस add से regarding, तो हो सकता है, मेरे landing page का जो है performance डाउन हो जाएगा, और मेरा quality score भी डाउन हो जाएगा, तो यह एक matter है, दूसरा है ease of navigation, यह भी एक factor है, मुझे मैं landing page पे आने के बाद मुझे अगर properly information समझ नहीं आ रही है, या मुझे कहां पे जाना है, क्या click करना है, अगर मुझे समझ नहीं आ रहा है, तो भी मेरा landing page का जो navigation है, वो quality score मेरा down हो जाएगा उसकी वज़े से, थर्ड जो important factor है quality score के पीछे, वो है on-site timing, on-site timing, यानि अगर मैं इस के उपर, इस ad के उपर click करके, अगर आता हूँ यहां पर, यहां पर आने के बाद मुझे अगर उसका landing page properly मुझे नहीं दीख रहा है, तो हो सकता है मेरा जो, जो मेरा जो timing है, जैसे मैंने अभी exit कर दिया, तो मेरा timing क्या हो गया है, दो से तीन सेकंड, चार सेकंड मुझे कुछ समझ में नहीं है, तो site timing, जैसे मैं अगर एक landing page पे दो मिनिट, तीर मिनिट रहता हूँ, तो मेरा user experience या, sorry, क्या बोल सकते उसको, onsite timing बढ़ जाता है, और Google को अपने आप hint जाता है, उसका algorithm या artificial intelligence बोलो आप, उसको पता जल जाता है कि नहीं, इनका landing page अच्छा है, इनके landing page पे आने के बाद जो user है, maximum time spend कर रहा है, तो maximum time spend करने के वाज़े से, जो है, जो है, relevancy जादा बढ़ जाती है, और उसका quality score इंप्रूव होता है, तो यह सब चीज़े important है, landing page create करते वक्त, एक तो हमारा add relevance होना चाहिए, add relevant landing page होना चाहिए, और keywords भी वैसी होने चाहिए, add relevant, landing page transparency और ease of navigation होना चाहिए, और third जो चीज़ है, वो है, हमारा user experience या, onsite timing जो है, increase होना चाहिए, ज्यादा time spent करना चाहिए user, उस हिसाब से हमारा quality score बनता है, और यह quality score के उपर हमारा कोई control नहीं होता, Google हमें देता है, quality score यह वाला, ठीक है, तो यह matrix जो है, यह हम लोग keyword position के उपर हम लोग जब campaign का जो analytics देखेंगे, तब हम की quality score भी देखेगा कि हमारा quality score कितना होगा, क्या होगा, ठीक है, तो यह सब चीज़े जो है, हमारी जो cpc है, जो cost per click है, उसके उपर depend करते है, quality score, और हमारी जो ad की जो position होती है, गूगल search engine result pages में, तो हमारा add rank decide करता है, और quality score हमारा actual cpc decide करता है, तो अभी आपको समझ में आ गया, I think, आ गया होगा, तो सर यह quality score जो है, website की quality के हिसा आप से बढ़ता होगा, ना, राइट, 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 वेबसाइट हमारा जो है, UI, UX उसका कैसा है, ease of navigation कितना है, हम कितना अच्छे से information put किये हैं, हमारी website में, और हमारा जो है website proper order में है या नहीं है, website या landing page बोल सकते हो, वो clear knowledge दे रहा है या नहीं दे रहा है, जो भी user है उनको, तो यह सब चीज़े depend करती है, जो, जो है quality score के लिए, ठीक है, तो हर किसी का quality score अलग-अलग होता है, और quality score ही depend, quality score बहुत डिपेंड करता है, क्योंकि यहां पर मैंने जैसे पहले बताएं, पैसे सब कुछ नहीं होते है, बाकी हमारी मेहनत भी बहाँ पर बहुत रंग लानी पड़ती है, क्योंकि वहां पर हमें landing page की उपर, हमारे keywords की उपर, और बाकी की जो factors है, यह इनकी उपर भी हमें उतना ही मैनत करनी पड़ती है, जितना अगर हमें पैसे कम हमारे बचाने है, हमारे client के पैसे बचाने है तो, यह बाकी की सारी factors भी उतना ही काम, क्या बोलते है, important है, तो यह सब चीजे जरूरी है, और हमारे जो ads run करने के पहले, इन सब चीजों के उपर हमें सोचना चाहिए, हमारे landing page और हमारे website के बारे में भी, right, और अगेन यहां पर notification आ गया, फिर से बंद होगा यह, कुछ problem तो है, तो यहां पर Google looks at three things when calculating quality score, expected click-through rate CTR which reflects the likelihood a user will click on and add, यहां पर अगर user click कर रहा है, तो उसको relevant लग रहा है नहीं, उसका CTR भी एक important factor है, जितना अच्छा CTR होगा, उतना अच्छा quality score, then add relevancy to the query, the add copy should clearly relate to what the user is looking for, यह जो add copy इसने लिखी है, यहां पर, यहां पर जितना भी description है, और यह जो headline है, यहां पर, यहां पर जो, क्या बोल सकते है, यह जो URL है, यह keyword के according, यह query के according relate करती है, यह नहीं करती है, यह भी उतना ही important है, landing page experience, are the users directed to a page that reflects the intent of the query, and does not page provide a good user experience, अगर user experience अच्छा नहीं है उस landing page का, तो उसका relevancy, जो है, अगर मान लोग कि यहां पर आज, जितने users हैं, जितना click हुआ, अगर उनका उन लोगों ने within 3 और 4 seconds या 5 seconds या 10 seconds उन्होंने exit कर दिया, तो इसका quality score पूर हो जाएगा, ठीक है, यह ऐसा नहीं कि एक बार इसने quality score दे दिया, तो final हो गया, इसका quality score हमेशा चुक होता, आज यह first position पे है, तो हो सकता है, यह second position पे हो जाएगा, यह second position पे हो जा score के उपर बहुत धान देना बहुत जरूरी होता है, ठीक है, यह सब चीज़े equally important है, जितना की बाकी की factors depend करते हैं, पैसे वगेरा, ठीक है, अभी हम लोग आते हैं, हमारे Google Ads के platform के उपर, अब यहाँ पे दो तरीके से आप आ सकते हो, Google Ads, ads.google.com या फिर simply type करो, Google Ads, Google Search में, हम लोग, हमारे campaign का structure कैसे होता है, वो देखते हैं, ठीक है, यहाँ मैं इस के उपर आतो पहला link चाहा है, यहाँ पे इस तरीकी का आपको दीखेगा, जो page है, first page, और यहाँ हम लोग आते हैं, sign in करते हैं, sign in करने के बाद, अब यह जितने भी मेरे accounts है, Google Ads के, तो यहाँ, आप चाहों जितने ads, ad accounts यहाँ पर create कर सकते हो, like facebook ads, manager, जितने भी आप accounts create करना चाहते हो, उतने कर सकते हो, यहाँ आपको first time अगर आऊ गया, तो यहाँ यहाँ पर आपको, यहाँ पर आपको, इस तरीकी का एक page open होगा, ठीक है, तो यह page जो open हो रहा है, यह जो URL open हो रहा है, यह एक beginner level के लिए है, आपको, आप जब first time Google Ads में, आप जब sign in करोगे, तो आपको इस तरीकी का एक dashboard मिलेगा, बट यहाँ से आपको add रहे ही run करना है, what's your main advertising goal, यहाँ पर आगर आपके लिए करो, get more calls, get more website, visits, or sales, get more visits to your physical location, तो यहाँ से आपको नहीं जाना, यह beginner level के लिए है, जो लोग ads चलाना नहीं जानते, उनके लिए यह है Google, जैसे हम लोग Facebook में post डालते हैं, तो boost करते हैं हम लोग उस post को, उसी हिसाब से इसको समझ लोगा, यह boost level का जो है, एक platform बोल सकते हैं, आपको यहाँ आना है, नीचे, are you a professional marketer, यहाँ switch to expert mode, इसकी उपर आपको क्लिक करना है, और इसकी उपर क्लिक करने के बाद, यहाँ मैं बैग जाता हूँ, आपको कौन सा platform देखेगा, यहाँ पे, आपको इस तरीके का dashboard मिलेगा, ठीक है, इस तरीके का dashboard मिलेगा आपको, ठीक है, यहाँ पे इस तरीके का dashboard मिलेगा, और यहाँ जितने भी campaigns आपने run किये होंगे, तो उसी साब से आपको, जो है, जो, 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 जो रिजल्ट से overview है, यहाँ पे दिखेगा, यहाँ पे आपका, जो है, analytics का dashboard, यहाँ पे campaign से related, जो है, notices या, एक box मिलेगा, आपको window मिलेगी, और यहाँ keyword से related window, यहाँ पे कितना clicks, कितना CTR वगरा, यह सब चीज़ है, यह dashboard है, overview, यहाँ पे हमको मिलेगा, अब यहाँ पे, आपको यह first time इतने options, यहाँ पे मुझे जितने options दिख रहे हैं, यह इतने options आपको first time नहीं दिखेंगे, हो सकता है, इसमें से 2-4 ही options आपको दिखें, इतने options मुझे इसलिए दिख रहे हैं, जैसे ही मैंने campaigns को run किये होंगे, यहाँ जितने भी campaigns मैंने बना तो आपको फर्स टैम यहां पर इतने जो है ऑप्शन नहीं दिखेंगे तो अभी हम लोग क्या करते हैं अभी हम लोग जाते हैं न्यू क्यामपेंट के उपर और यहां आज मैं इसके बारे में अगर मुझे टाइम मेला तो इसके बारे में समझाऊंगा नेक्स्ट सेशन में हम लोग देखते हैं इसके पहले हम लोगों को और कुछ बहुत इंपोर्टन चीज़े समझनी है ठीके जैसे यहां पर इतने सारे डिफरेंट अब्जेक्टिव्स हैं इसको हम लोग थोड़ा सा सबर करेंगे इसको हम लोग थोड़ी देर बात समझेंगे अगर मैं इसके उपर आता हूँ यहां पर Google का जो campaign structure होता है Google Ads का जो campaign structure होता है वो इस तरीके से होता है सबसे पहले जैसे हमने Facebook में देखा था Facebook में पहले campaign होता है second adset होता है और third में ads हम लोग create करते हैं यहां पर भी somewhat similar है बट यहां पर खेल सारा keyword का होता है तो यहां पर सबसे पहले तो campaign आता है campaign उसके बाद ad group उसके बाद उस ad group में keyword आते हैं और उसके बाद ads आते हैं अब यहां पर एक campaign में हम लोग इसे दो-चार ad sets बनाते थे Facebook में यहां पर भी हम लोग ad groups बना सकते हैं चार बना सकते हैं दस बना सकते हैं कितने भी बना सकते और उस ad group में हम लोग keywords डालते हैं और यहां पर सारा खेल होता है keyword research का और यहां हम लोग जब इस level से होके गुजरते हैं सबसे पहले तो campaign then ad group then ads create ads तो इस ad group में हैं कि जितने keywords है उस हिसाब से हम लोग यहां पर जो है ads उस हिसाब से create कर सकते हैंads हमारे चार हो सकते हैं दस हो सकते हैं कितने भी हो सकते हैं एक campaign है उस campaign में 3-4 ad group और हर एक ad group में 3-4 keywords सिर्फ 3-4 keywords हमको keywords बहुत सारे मिलते हैं unlimited number of keywords, tons of keywords but हमें वो सारे के सारे keywords नहीं डालने है हमें एक ad group में 3-4 keywords दूसरे ad group में 3-4 keywords और चौथे ad group में भी 3-4 keywords इस तरीके से डालने है और एक campaign में 3-4 ad group बनाने है तो इसका जो भी strategy है यह हम लोग बाद में discuss करेंगे अभी हम लोग यहाँ पर आते हैं जैसे ही यहाँ पर यहाँ पर हम लोग एक campaign देखते हैं जैसे सपोज मैं sales campaign without guidance यहाँ पर एक search campaign में create करता हूँ यहाँ पर मैं website का URL लग देता हूँ अब देट कंटियू यहाँ पर यह हम लोग मैं शिर्फ अभी बाढ़ वें गता रहा हो। यहां पे हम लोग detail में इसका campaign का ओवर्वी देखेंगे हर एक campaign का ओवर्वी देखेंगे, यहां पर यहां पर एड ग्रूप यहाँ पर एड यह एड जाता है रिव्यू के लिए जैसे फेस्बुक में जाता है यहाँ पर टाइप सर्च किया मैंने यहाँ पर सर्च जो भी कैम्पेण का नाम देना है हम लोग दे सकते हैं और यह एड जो है कौन से कौन से नेटवर्क के दीखेगा सर्च नेटवर्क के ओपर जैसे हाँ पर दीख रहा है और बाकी है बाकी आपदया ऑपर करोगता है तो अगलूःrid नेटवर्क के उपर, पर जैसे भी वेबसाइट के ऊपर आती है एड चाहित. हाँ पर यह display add, banner add बोल सकते हो आप लेकिन ये add दूसरे platform से है तो ये सारी जो ads नेटस है यह adds है तो ये जो है display adds.. ये display network दिखने चाहिए और नहीं दिखने चाहिए यहाँ पर एक argument यहाँ इस तरी केका है कि search at display at network में नहीं मतलब लगानी चाहिए ऐसा बोला जाता है बट ये भी हम लोग देखेंगे कि क्या होता है क्या नहीं होता है ये बाकी की जो भी details है हम लोग बारी-बारी से समझेंगे बट उससे पहले अगर मैं यहाँ पे save and continue करता हूँ तो मुझे यहाँ एड गूप लेवल पे आ गया मैं एड गूप लेवल पे आने के बाद मुझे मैंने ये मेरा जो URL डाला है तो उस हिसाब से मुझे keyword यहाँ automatically इतने सारे ढेर सारे keywords मुझे suggest कर रहा है तो मुझे यह मेरा एड गूप है और यह एड गूप में मुझे यह एड गूप नमबर वन है यहाँ इतने सारे keywords मुझे नहीं लेने है सबसे पहली बाद और यह keyword selection का कौन सा अच्छा तरीका है यह भी मैं बताऊँगा keyword planner का भी हम लोग use करेंगे आगे चल आगे उसके पहले सबसे पहले तो हमें keyword planner ही सिखना है यह ads बनाने के पहले तो उसके बाद हम लोग number of ad groups यहाँ पर डाल सकते हैं जैसे यह ad group number one two three जितने भी हैं हम लोग यहाँ पर create कर सकते हैं तो यहाँ पर ad groups में यह keywords हमको search करके डालने होते हैं अभी यह keywords को समझना है पहले तो keywords किस तरीके के होते हैं और यहाँ पर अगर मैंने यह keyword डाला तो यही ad queue trigger हुआ और बाकी के जो scenarios हैं वो भी हम लोग थोड़े सा समझने की कोशिश करते हैं keyword जो होते है keyword basically chart प्रकार के होते है four types of keywords अब यहाँ पर थोड़ा सा और लेंदी है फिक है यहाँ पर और थोड़ा सा दिमाग यह अगर आप चीजी समझ गए तो आप पहला step पास हो गए यह जो ad rank का मैंने बता है CPC या quality score के बारे में और दूसरा यह keyword match types यह अगर आप समझ गए ना तो यह आप मतलब Google Ads 100% आप जो है लगा सकते हो या फिर 50% आप समझ लिए Google Ads को ठीक है तो adwords keyword match types जो है Google के जो ads यह मैंने जो आप बहुत सारे YouTube में भी और बहुत सारे bloggers ने भी यही जो है slide या image यूज़ करी है क्योंकि यह directly source Google से है तो Google का ही image है यह तो मैं भी यही यूज़ कर रहा हूं तो यह आप थोड़ा सा note कर लो तो keyword जो है पाच स्वारी चार प्रकार के होते है ठीक है अरे या यहां हम लोग सब्सक्राइब keyword match types यहां मैं open image करता हूं एरे यार यह तो बहुत गरिब निकला तो चार टाइप्स है keyword match types पहला तो है broad match सेकंड है broad match modifier थर्ड है phrase match और फोर्थ है exact match अब यह क्या होते है broad match याने अब यह हर किसी जो की हर कोई type जो है यह keyword का जितने भी चार प्रकार है keywords के हर किसी के लिए एक symbol से रिनोट किया जाता है जिसे broad match keyword है इसके लिए कोई symbol नहीं होता है special symbol नहीं होता है ठीक है जिसे example के लिए देखते हैं तो यह women's hats है यह example keyword है अगर यह keyword search करता है कोई user तो यहाँ पर इसके जो है misspelling, synonyms या उसके related searches and other relevant variations जो है हमें दिखते हैं जैसे women's hats यह keyword है हमारा तो हो सकता है कोई by ladies hats अगर keyword type कर रहा है तो उसके उपर हमारा जो है add trigger हो जाएगा क्योंकि यह broad match है इसके misspelling से जैसे बहुत सारे लोग misspelling भी करते हैं synonyms भी डालते हैं related search queries और other relevant variations जो बहुत सारे variations होते हैं एक keywords के और इसका जो है example keyword मैंने लिया woman's hats तो इसके जो spelling है जो भी user आ रहा है miss spelling miss कर रहा है miss spelling डाल रहा है यहां पर फिर उसका ladies head डाल रहा है suppose ladies hats अगर search कर रहा है या फिर by ladies hat search कर रहा है या कोई other variation जो relevant है close variations है उसका वो search कर रहा है तो यहां पर उसका result इस keyword के उपर भी वो add trigger होगा ठीक है second जो match type ब्रॉड match modifier keyword के पहले हमें जो है यह plus sign जो है लगाना होता है keyword के पहले हमें यह plus sign लगाना होता है जैसे यहां पर दिया है नीचे में भी जो keyword match type का आप use करो यहां पर इससे बोला गया है जैसे मैं इसके उपर जगर अगर मैं plus sign यूज करता हूँ तो यह हो जाता है मेरा broad match modifier जैसे यहां पर keyword के पहले अगर हम लोग plus sign का use करते है जैसे यहां पर women's hats है women's के आगे भी women's के पहले हमने plus sign यूज किया और hats के पहले भी हमने plus sign यूज किया तो यह कौन सी results दिखाएगा ads में ads में show on searches that contain the modified term और closer variations but not synonyms in any order यहां इसके आगे पीछे हमने plus sign लगाया आगे पीछे नहीं अगे हमने plus sign लगाया तो इसका closer variations दिखा सकता है जैसे women's hats दिखाएगा hats for women, women's for hats, women's for hats नहीं हो सकता, hats for women या women hats इस तरह के से भी जो keywords है closer variations वाले वह दिखाएगा आगे पीछे words को आगे पीछे करके but उसके synonym किसी भी way में नहीं दिखाएगा वह ठीक है वह होता है broad match modifier keyword जिसके पहले हम लोग लगाते हैं plus यह symbol लगाते है special symbol third जो होता है keyword match type phrase match phrase match keyword जो होता है उसके double inverted comma में quotation में double inverted quote में हम लोग उस keyword को रखते हैं जिसे यहां पे women's hats जो है double inverted quotes में रखा गया है तो यह क्या show करता है ads में show on searches that are a phrase and a close variation of that phrase यह phrase है one type of phrase इसका close variation दिखा सकता है ठीक है यहां पे by women's hats ठीक है by women's hats यहां पे women's hats दिखा है लेकिन यहां पे buy भी आ गया sale भी आ सकता है purchase भी आ सकता है कुछ भी आ सकता है but यह word exact वही दिखाएगा उसके आगे पीछे कोई भी word लग सकता है but यह जो keyword है यह keyword वैसे ही रहेगा उसके आगे पीछे closer variations या कोई भी word लग सकता है but यह keyword change नहीं होगा यहां पे यहां पे इसका order change हो रहा है यहां पे इसका misspelling synonyms भी हमको ads दिख रही है देन फोर्थ जो keyword match type है वो है exact match यहां पे हम लोग bracket में keyword को denote करते हैं सिंबोल जो होता है bracket में हमारा जो total जो main keyword होता है हमारा bracket में होता है sorry for this interruption मुझे भी बहुत बुरा लग रहा है और मैं भी यह हो रहा हूँ इरिटेट हो रहा हूँ इस से कोई चारा नहीं है इसको मैं आगे दिखता हूँ तो यहां पे exact match keyword यहां पे जो bracket है इसका जो symbol है bracket है bracket में हम लोग उस keyword को रख रहे है और उसके उपर हमें ads को सा दिखेगा that are an exact term and close variations of that exact term यह जो है यह keywords उसी keyword को जो है इसी keyword को है इसी keywords को जो है उसी keyword का add दिखाएगा उसी keyword से related हमें जो है add run करेगा अगर हमने यह exact keyword रख है जैसे digital marketing course जैसे मैं यहां पे जैसे broad match अगर broad match यहां फिर हम लोग पिर exact match की अगर difference देखें तो digital marketing course जैसे यहां पर misspelling हो गया है तो digital marketing course यहां पर जो है add मुझे दिख रहा है तो यहां पर misspelling का भी मुझे add दिख रहा है मतलब यह जो है जो है यह broad match keyword है इन्होंने select किया है यहां पर upgrade ने या बाकी की जो जो advertisers है इन लोगोंने broad match keyword यूज किया है ठीक है अगर यहां यहां पर मैंने misspelling डाली है फिर भी यहां पर जो है add trigger हुआ मतलब यह जो keyword है digital marketing course इन्होंने broad match terms के लिए यूज किया है ठीक है अगर मैं यहां पर online डालता हूं online marketing course तब भी मुझे ads different order में दिख रहे हैं बट वो different ads है तो यहां पर क्या हो रहा है हो सकता है यह broad match keyword हो इन ads के लिए हो सकता है यह exact match keyword हो in ads के लिए मतलब इसी add की ऊपर यह add trigger होना चाहिए इसके लिए इन लोगोंने क्या कर रहा होगा इस keyword को जो है bracket में जो है add group में denote किया होगा यहां पर ठीक है तो इस तरीके से broad match और exact match का जो difference है या फिर बाकी की जो keywords है उस हिसाब से हम लोग keywords का selection कर सकते हैं जैसे यहां हम लोग जब आ रहे हैं अपना campaign जो है create कर रहे है add group तो यहां हमें यहां हमें जो है keyword के आगे पीछे यह symbols यूज करने होते हैं जब हम लोग Google keyword planner देखेंगे आगे चलके तो वहां पर हमें exact जो ही चीजे समझ में आएंगी अगर हम लोग directly यहां से जो है यहां से जो है ads अगर run कर रहे हैं directly Google keyword planner का अगर use नहीं कर रहे हैं तो हमको यहां पर भी हमको इस keywords के इस keywords को बताना है कि यह हमारा exact match keyword है या phrase match keyword है जैसे इस तरीके से आपको symbols का use करना होगा अब यह क्यूव देखो यहां पर बहुत सारे लोगों के ads वर्क नहीं करते हैं बहुत सारे marketers जो है जो इन सारे चीजों को follow नहीं करते और उनको लगता है कि Google ad जो है उसका perform नहीं कर रहा है तो इनके पीछे तीन चार चीजे जो है वो हो सकती है अगर वो लोग broad keyword यूज कर रहे है तब उनका ad trigger नहीं होगा क्यों नहीं होगा यह मैं बात में बताऊंगा आपको अब देखिए यह broad keyword होने की वीज़े से यहाँ पर मुझे ऐसे मैंने अभी search किया था कि कि misspelling के उपर भी मेरा ad trigger हो गया ठीक है misspelling के उपर भी मेरा ad trigger हो गया इन लोगोंने highest cpc या highest bid किया होगा इसकी वज़े से यह ad trigger हो गया दूसरा scenario हो सकता है इन लोगोंने जो है broad keyword यूज कर रहा होगा इसलिए अगर मैं online marketing search कर रहा हूँ तो मुझे digital marketing से related भी मुझे जो है ads यहां पर देखे यहां पर और ads चेंज होगे ठीक है तो यह ads जो है मुझे दीक रहे हैं इन लोगोंने हो सकता है broad keyword का यूज कर रहा होगा अब broad keyword use क्यों नहीं करना चाहिए क्योंकि अगर मैं broad keyword यूज कर रहा हूँ और user जो है कुछ भी डाल के search कर सकता है जिसे marketing course भी यहां पर डाक के search कर सकता है हो सकता है वो digital marketing course नहीं search करना चाहता हूँ हो सकता है वो कोई free digital marketing course search करना चाहता हूँ तो यहां पर यह keyword जो है यह keyword की उपर भी यह ad trigger हुआ बट user का intent क्या है free digital marketing course search कर रहा है वो लेकिन हम उसको paid digital advertising की जो है जो ads है courses के ads है हम लोग दिखा रहे हैं तो user का कोई intent नहीं है यह keyword यह जो है course खरीदने का तो unnecessary क्या हो रहा है कि अगर वो इसको click कर रहा है तो मेरा जो है पैसा waste जा रहा है और ऐसा बहुत सारे लोग करते हैं broad keywords, broad match keywords search करते हैं और उनके ads click तो मिल जाता है Google को क्या चाहिए Google को चाहिए कि वो जितने ज़्यादा clicks हो उस budget में आपको keywords देने की कोशिश करेगा but clicks लाके कोई मतलब नहीं है clicks आएंगे आपको Google का काम ही है आपको clicks लाके देना क्योंकि model ही PPC का है but अगर clicks irrelevant है आपका searcher का कोई intent नहीं है आपका कोई product करीदने का फिर भी उसको add दिख रहा है वो click करके अपने website के उपर आ रहा है तो हमारे पैसे तो गए waste और हमारा कोई result नहीं आएगा और हमको जो है कोई profit या ROI return on investment नहीं मिलेगा तो mostly अगर देखा जाए तो broad match keyword बहुत सारे लोग use नहीं करते क्योंकि ये scene जो है ये scene हर किसी के साथ होता है broad match keyword broad match जो keyword है use नहीं करने के पीछे और मैं मैं खुद नहीं use करता है और मैं किसी को recommend भी नहीं करता है कि broad match unless कोई ऐसा use हो सकता है जहांपे हमको brand awareness या ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की पहुचना है तो हम लोग broad keyword का use कर सकते है हम लोग आगे चलके देखेंगे कौन से campaign लिए किस तरी के keywords हम लोग use करने चाहिए तो यहाँ पे जैसे ये है ये तो शायद आपको समझ में आ गया होगा keywords का क्या जो है role होता है right और इसी से related जैसे एक और जैसे slide है negative keyword यानि जो लोग broad match यूज कर रहे है जैसे इन लोगों ने broad match जो है ये keyword यूज किया है ठीक है ये broad match keyword digital marketing course अगर हम लोग देखते है ये broad match keyword है इस broad match keyword के उपर जो है add trigger हो रही है लेकिन अगर अगर मैं free digital marketing course करूंगा यहां पर तो हो सकता है इनके add नहीं show होंगे मैं free करता हूँ जैसे मान लोग कि यहां पर यह क्या है puppetbrush.com वगेरा और क्या IID वगेरा इन लोगों ने अगर इसके उपर भी इनके add दिख रहे है नहीं दिख रहे है जो भी है इनके add नहीं दिख रहे है मतलब इस keyword को उनने negative keyword किया है कि अगर कोई keyword यह keyword search करता है तो मेरा add वहां पर trigger नहीं होना चाहिए broad match keyword तो उन्होंने digital marketing course किया है broad match keyword digital marketing course यह broad match keyword उन्होंने select तो किया है बट उसी add group में या उसी keyword selection में उन्होंने keyword को negative कर दिया है मतलब इस keyword की उपर अगर कोई के आता है तो मेरा add show नहीं होना चाहिए मतलब मेरा cpc नहीं बढ़ेगा cpc नहीं बढ़ेगा तो मेरी पैसे बरबाद नहीं होंगे relevant results आएंगे तो वही meaning होता है negative keywords यूज करने का जब हम लोग campaign या ad group keyword planner का जब यूज करेंगे की negative keyword कैसे select किया जाता जैसे यहां पर negative keyword के broad match phrase match और exact match इतने types होते हैं तो यहां पर जैसे यह भी again google से लिया गया है image ठीक है तो यहां पर जैसे negative broad match keyword जैसे running shoes है तो running shoes broad match keyword है जहां पर blue tennis shoes और running gear यहां इस keywords के लिए यह ad show हो रहा है but blue running shoes, shoes running, running shoes इनके लिए ad यह नहीं हो रहा है वैसे ही phrase match phrase match में phrase match negative keyword running shoes यह है इसको हमने negative keyword में डाल दिया यह अभी समझ में नहीं आएगा फिर भी मैं बता रहो यह हम लोग जब campaign build करेंगे तब आपको यह समझ में आएगा जब हम लोग keyword planner का use करेंगे फिर भी यह थोड़ा सा हम लोग hint के लिए समझ रहे हैं अभी इसको थोड़ा सा आप अपने दिमाग के उपर pressure डाल के समझना चाहते हो तो समझो वह अच्छा है आपके लिए बट इसको भी हम लोग आगे जब keyword planner का use करेंगे इसको भी हम in-depth समझेंगे कि negative keyword planner का use किस तरह के से करना चाहिए उसके भी keywords होते है broad match, phrase match और exact match जैसे किसी ने type किया running shoes अगर यह हमारा negative keyword है तो उसको उसके related जैसे synonyms नहीं दिखा रहा है लेकिन उसके opposite words tennis shoes के लिए add दिख रही है running gears के लिए add दिख रही है blue running shoes के लिए add नहीं दिख रही क्योंकि हमने negative phrase match किया है shoes running के उपर add दिख रही है keywords के जो है format change हो गया end का keyword पहले पहले का keyword end में आ गया है तो यह exact keyword जो है running shoes इसके उपर add नहीं trigger होगा क्योंकि मैंने क्या किया है यहाँ पर यह keyword को negative phrase match के उपर डाला है negative exact match keyword क्या होता है जैसे इसको bracket में डाल दिख exact जो running shoes यह अगर कोई click कर रहा है search कर रहा है तो जैसे बाकी के keywords के उपर दिखाएगा बट exact यह keyword के लिए नहीं दिखाएगा negative keyword थोड़ा सा bit यह confusing है बट जैसे हम लोग campaign करने के लिए सिखेंगे तब आपको यह सब चीजे समझ में आएगी तो यह सारी keyword match types है हमें बहुत important है और बहुत useful है और carefully हमें use करना चाहिए यह सब चीजे ताकि हमारा CTR बड़े हमारे clicks के उपर relevant results आए और हमारा sales बड़े ultimate goal हमारा वह होता है sales लाने का और Google keyword Google ads जो है Facebook ads से इसलिए बहुत अच्छा perform करता है क्योंकि यह थोड़ा सा महेंगा भी जाता है Facebook ads से क्योंकि यहां पर intent जो होता है searcher का user का वो कोई ना कोई चीज करने का intent होता है जैसे बहुत कुछ stats बता है आपको intent से relate आता है तो उसको वही चीजे दिखनी चाहिए जो हम दिखाना चाहते है तो यह सब चीजे होती है keyword से regarding तो I hope आपको यह सब चीजे समझ में समझ में आ गही होगी क्योंकि मेरा जो powerpoint है बहुत disrupt कर रहा है और मुझे भी बहुत disrupt हो रहा है link तूट रही है बोलते वक्त कि कुछ उसको fix करना पड़ेगा मुझे again कोई अगर question है तो आप कूछ सकते हो आप understanding ऐसा ही flow है ना कि take a broader thing then narrow it down using keywords राइट राइट तो same like Facebook उसमे भी ऐसे होता ना कि initially हम लोग एक्तम broad niche use करते है फिर ऐस पर आर निश वाट या audience तो निश के सब से audience select करते है ऐसे हो यह तो उसमें भी वैसे ही रहता है basic psychology भही है बट यहां पर यह है यह अलग है technique अलग है technique अलग है alright ठीक है मेरा सवाल यह था अभी पकड़ो की broad match keyword है ठीक है अगर मैंने यहां पर यहां पर women's hat लिया है तो अगर मैं women's नहीं लेता हूं hats लेता हूं ठीक है that is a broad match फिर broad match modifier है वहाँ पर women's or hats तोनों लिया है तो इसमें अगर यूज करते है कि men's के लिए kids के लिए women's के लिए children's के लिए जा फिर x y z ठीक है तो वह purify होते जाएगा ना अगर ब्रॉड मैच में ब्रॉड मैच में कोई भी result लिखाएगा आपको जेंड भी दिखा सकता है हाँ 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 that is fine वह समझ गया है वह ब्रॉड मैच में है ब्रॉड मैच में है लिए हमने हाँ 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 but in case कि अगर कोई specific keywords यूज करता है कि I'm like that person is looking for male heads ठीक है तो सिनॉम के ही सबसे अगर मैंने ब्रॉड मैच modifier में लिए है प्लस का साइन डाल के अगर वह particular keywords लिए है तो वह narrow down होके वह results में आएगा राइगा ब्रावर ना एक एक बार फिर से थोड़ा प्लाभी ब्रॉड मैच में मैंने हैट्स ले लिया सिर्फ हैट्स सिर्फ हैट्स ले लिया ब्रॉड मैच में तो मतलब और बाद में फिर modifier है उसमें मैंने segregate कर लिया प्लस sign डालके कि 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 के लिए हैट्स मेरे पास available है मेरे website मेरे पास मैंस के लिए है मेरे पास मेंस के लिए मेंस के लिए है चिदरन्स के लिए है इन फिर इन फिर उन फिर मुल्टिपल थिंग्स तो अगर मैं ब्रॉड मैच में single keyword डालता हूं और modifier में स्पेसिफाई करता हूं same goes for phrase match और exact wedge इसको मैं अभी क्लियर नहीं करना चाहता था आपको जब कैंपें बनाते वक्त इसको मैं क्लियर करना चाहता था अगें आप ज्यादा क्यूरियस हो तो मैं अभी बता देता हूँ यहां पर यहां पर एक और एक और हो सकता है फोर्थ यहां हमको क्या क्यूस करना है जैसे यह डिजिटल मार्क्टिंग कोर्स है यहां यहां इसको मैं इसको सोचल मेडिया नहीं डालूंगा यहां पर मैं क्या करता हूँ यहां पर अगें डिजिटल मार्केटिंग कोर्सेश यहां कोर्स है पहला यहां कोर्सेश है यहां डिजिटल मार्केटिंग कोर्स for beginners ऐसे कुछ ठिक है तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर यह जो exact keyword है digital marketing course digital marketing courses digital marketing training courses digital marketing course for beginners मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ यहाँ एक तरीके के keywords है एक ही theme वाले keywords theming theming यहाँ पर important है क्योंकि एक ad group में आपको एक ही थीम वाले कीवड लेने हैं और यहां पर बाइफर केशन ऐसा हो गया ना कि पोर्स कोर्स ट्रेनिंग यहां यहां पर दूसरा यहां पर आड गूरूप ले रहा हूं यहां पर मैं क्या कर रहा हूं यहां पर इस कूर्स इसको मैं कॉपी करता हूँ और यह दूसरा जो है इसको मैं यहां पर पेस्ट कर रहा हूं और यहां पर मैं क्या कर रहा हूं यहां पर मैं class is class is class i. यहां पर AirPods ने बुटता था ने कि थि दिखाता है करके पर्टिकुलर स 마음에 अगर सेलेक्ट करता है है ह हमें यस यस करेक्ट क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं हम लोग जैसे हैं यह एक एड ग्रूप में एक ही थीम वाली कीवर्ड्स होने चाहिए उसके अलग-अलग चाहिए यहांपे मैं डिव क्लासे यूझ कर रहा हूं यह में घ्रितल क्लासे को इंपोर्टेंश तरहा हूं है तो अंबर में जो कीवर्ड यूज सकते हैं तो उसके ही साबसे हम यहां पे जैसे यह जो keyword है मेरा यह broad है ठीक है बट इस keyword को मुझे फ्रेज मैच करते हूं और इसको मैं एक्जेक्ट मैच कर देता हूं यहां अगेन मैं एक keyword डालता हूं इसको भी मैं डबल डबल नहीं कर सकता इसका अगर मैं मुझे कोई कीवर्ड है यहां पर जो यह ट्रिगर नहीं होना चाहे तो मैं कोई कीवर्ड है जिसको निगेटिव में कीवर्ड रख सकता हूं लेकिन यहां पर मुझे आप्शन नहीं है यहां पर निगेटिव कीवर्ड डालने के लि है तो ईक एक एयड़ ग्रूप में आपको एक ही तीम वाले कीवर्डDs use करने है समझ किया ? आपको अलग-अलग कीवर्डs नहीं यूज करने है एक ही तीम वाले एक ही नाम की keywords आपको एक ad group में यूज़ करने है अलग-अलग variations भी ने डालने है और और क्या हाँ और एक चीज़ भूल गया मही आदा गया जैसे कोई एक ad दिख रही है एक keyword है यह keyword है यह ad group number one में है यह एक पहले ad group में है और यहाँ पे जो ad मेरा था यह keyword होगाए इस keyword में मतलब यह keyword था इस ad group में जो भी आड़ था वह जो धर होगा मतलब अगर कोई भी यहाँ आप करता हैं तो वह ago और यहां के लिए मैं रिच कोई ने बनाया है तो उसके लिए उस keyword के लिए यह नीजियी कोई जो आ सब्सक्राइब करेंगे इसका कीवर्ड प्लैनर का भी हम लोग देखने वाने गूगल कीवर्ड प्लैनर को वहां पे भी हमको बहुत अच्छे से समझ में आयेगा सब्सक्राइब करने के बाद में अगर कोई सवाल है तो पूछ ले ना बाद में भी ठीक है और कुनाल जी दिखविजय सनी विजयलक्ष्मी और कोई क्वेरी क्वेश्चन है कि लाद तो नहीं क्या है काम करने के बाद कुいश्छन आते हैं देखो यह अपहρι जब हम लोग प्रोसेस में लगते है प्रेक्टिकली तब हमको आहाँ पर एर्र से एंकौंटर होते हैं और एरर जब आती है तब हमको मज़ा आता है काम करने के लिए ठीक है फिर कहाँ गे सब लोग कोई रिप्लाइए ने दे रहा है सनी, वीजालक्षमी, कुनाल नहीं सर्थ नहीं ना कोई शुन है आगे चलके हम लोग ये देखेंगे कि कैम्पेंज रन करते वक्त कुन सी जो है पैरामेटरस को हमको जो किया जोड़िए जितने भी वो सभी जो अबज़ेटिव से उसको डिटल पर समझेंगे ठीक है? एक रेट? हम्छा माँ अगे बचलो फिर बाई-बाई थैंकि ये नाइए आम ग्वार्ट चालो टيयुवार्ट खीज हाइन अज्वार्ट खीज एट वीजा!